दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे रहसे के बारे में जो सेकड़ो सालों से जमीन में दफन था और हाल ही में हुई खुदाई के दोरान वो सब के सामने आ गया है जिसे देखकर दुनिया चौक गई है तो क्या था वो रहसे जानने के लिए वीडियो पूरा देखी और चैनल बन नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें तो चलिए सुरू करते हैं उत्तर पक्षमी पाकिस्तान में पाकिस्तानी और इतालवी प्रात्तो विद्यों के संयुक्त दल खुदाई कर रहे थे कि अचानक उन्हें कुछ खास दिखाई दिय दरसल उन्होंने बहुत दिकाल के तीस सो साल पुराने की मंदर की खोच्की है इसके साथ ही कुछ अन्य बेस कीमती कलाकरतियां भी खुदाई में मिली हैं तो हम बात कर रहे हैं पेशाव यानिकी भाषा उत्तर पक्षमी पाकिस्तान में पाकिस्तानी और इतालवी प्रात्त्त विद्यों के एक संयुक्त दल ने बोद्दकाल के तीस सो साल पुराने की मंदर की खोच्की है इसके साथ ही कुछ अन्य बेस कीमती कलाकरतियां भी खैवर पक्षु नकवा प्रांथ के स्वाथ जले में बारी को टैसिल के बोद्दकाल के बाजीरा सहर में मिला है इस मंदर को पाकिस्तान में बोद्दकाल का सबसे प्राचिन मंदर बताया जा रहा है जी हां दोस्तों इस संबंधब एक वरिष्ट अदिकारी ने कहा जिनके सिख्खें अंगूटियां बर्तर और यूनान के राजा मिनांदर काल की खरोस्टी वासा में लिकी सामग्रे भी सामिल है। के बिविन धर्मों के लिए बहुत महत्पूर हैं। में उसका लिंक दिये हैं आप जाके चेक कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही उम्मीट करता हूँ आपको इस्टोरिक न्यूज अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आईए तो लाइक करें। साथी सब्सक्राइब परना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।